Hello friends, welcome to my channel product tour. आज मैं लेकर आई हूँ मोदी केयर का एसेंशियल tea tree oil. ये देखने में छोटा है लेकिन इसके बहुत सारे Benefits हैं, जैसे छोटा पैकेट और बड़ा धमाका। ये कई सारी समस्याओं के लिए रामबाण है। इसके पैकेजिंग को देखा जाए तो ये एक छोटे से ग्लास बॉटल में आता है और इसकी क्वांटिटी है 15 एम एल। इसे कैसे इस्तेमाल करें और इसके क्या-क्या Benefits है मैं आप लोगों को बताऊंगी। कुछ लोगों को लगता है कि ये चाय की पत्ती से बनाया गया है क्योंकि इसे tea tree oil कहते हैं, लेकिन इसे ऑस्ट्रेलिया में मिलने वाले एक पेड़ के पत्ते से निकाला गया तेल है जिसमें विटामिन ई भी मिलाया गया है। tea tree oil में एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल, Antiviral और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ है। तो चलिए देखते हैं इसे किन-किन समस्याओं के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। Hair problems, pimple, skin problems, insect bite, sanitizer, fungal infection, essential oil, सिर दर्द, सर्दी, तन की दुर्गंध जैसी समस्याओं के लिए tea tree oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सारे समस्याओं के लिए इसे कैसे इस्तेमाल करना है चलिए देखते हैं। तो पहला है हेयर प्रॉब्लम्स। हेयर प्रॉब्लम्स जैसे कि hair fall, dandruff, itchy scalp और हेयर ग्रो ना होने की प्रॉब्लम के लिए नारियल के तेल में तीन से चार बूंद tea tree oil डालकर उस तेल को स्कैल्प पर अच्छे से मसाज करके अगले दिन सुबह शैम्पू से धो लीजिए। ऐसे करने से सारे हेयर प्रॉब्लम्स कम हो जाएंगे और हेयर ग्रोथ भी होगा। हफ्ते में इसे दो से तीन बार इस्तेमाल कीजिए। दूसरा, पिंपल्स या एक्ने प्रॉब्लम्स के लिए रात को सोने से पहले एक ईयरबड में tea tree oil लेकर पिंपल के ऊपर डायरेक्ट लगा सकते हैं। और अगर आपका स्किन सेंसिटिव है तो tea tree oil को क्रीम या नारियल के तेल में मिक्स करके पिंपल के ऊपर लगाइए। इसके अलावा फेस पैक में दो से तीन बूंद मिक्स करके भी यूज़ कर सकते हैं। tea tree oil को लगातार यूज़ करने से पिंपल और उनके मार्क्स कम हो जाएंगे और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तीसरा है स्किन प्रॉब्लम्स जैसे सोरियासिस, इचिंग के लिए tea tree oil के कुछ बूंदों को नारियल के तेल में मिलाकर स्किन के ऊपर दिन में दो से तीन बार लगाना चाहिए। किसी भी तरह का स्किन प्रॉब्लम हो उसके लिए ये एक बेस्ट प्रोडक्ट है। चौथा है insect bite. अगर किसी कीड़े ने या मच्छर ने काट लिया जिसकी वजह से स्किन इरिटेशन हो तो उस जगह पर tea tree oil को डायरेक्ट लगा सकते हैं और अगर सेंसिटिव स्किन वाले हैं तो tea tree oil को नारियल के तेल में मिक्स करके लगा सकते हैं। पांचवा है sanitizer. इसे पानी में मिलाकर sanitizer भी बना सकते हैं क्योंकि ये जर्म्स, बैक्टीरिया और वायरस को किल करता है। तो tea tree oil से आप एक होममेड sanitizer बना सकते हैं। सिक्स्थ है फंगल इन्फेक्शन या जिसे कहते हैं एथलीट्स फुट। कुछ लोगों के पैर की उंगलियों के बीच में इन्फेक्शन होता है तो उसे भी tea tree oil से ट्रीट कर सकते हैं। रोज़ रात को पैरों को अच्छे से धोकर उस इन्फेक्टेड एरिया पर tea tree oil लगाकर सोना चाहिए। पंद्रह दिनों तक ऐसे करने से इन्फेक्शन कम हो जाएगा।
सेवेंथ बेनिफिट है, इसे आप EssentialOils की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे किसी क्रीम में शैम्पू या तेल में मिलाकर यूज़ करने से उस प्रोडक्ट के पेनिट्रेशन पावर को बढ़ाता है। मतलब किसी भी प्रोडक्ट से मिलने वाले Benefits को दुगना बनाने के साथ साथ वो तेज़ी से काम करने लगता है। एट्थ बेनिफिट है, अगर आपके सिर में दर्द है तो एक ड्रॉप tea tree oil लेकर अपने सिर पर लगाकर मसाज कीजिए, इससे कुछ ही मिनटों में आपका सर दर्द कम हो जाएगा। नाइन्थ बेनिफिट है, अगर आपको सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है तो tea tree oil को अपने नाक सिर पर लगा सकते हैं और इसके तीन से चार बूंदों को गर्म पानी में डालकर उसका भाप लेने से काफ़ी रिलैक्स महसूस होगा। आखिरी बेनिफिट है पसीने की बदबू। अगर आपके शरीर से पसीने की बदबू आती है तो एक स्प्रे बॉटल में पानी लीजिए और tea tree oil की कुछ बूंदों को डालकर उसे अच्छे से शेक करके अपनी अंडर आर्म एरिया या बॉडी पर स्प्रे करने से ये समस्या दूर हो जाएगी, क्योंकि tea tree oil में कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो दुर्गंध पैदा करने वाले बैक्टीरिया को मारता है। इसके अलावा नहाते वक्त पानी में कुछ बूंदों को मिलाकर उस पानी से नहाने से शरीर की दुर्गंध को दूर भगा सकते हैं। इसके इतने सारे Benefits हैं क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल, एंटीवायरल और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ है और इसका पेनिट्रेशन पावर बहुत ज़बरदस्त है, इसीलिए ये अंदर तक जाकर आपको हर प्रॉब्लम्स में बेस्ट रिजल्ट देता है। इसके अलावा अगर tea tree oil को किसी और प्रोडक्ट के साथ मिलाकर यूज़ करेंगे तो उस प्रोडक्ट के Benefits को भी बढ़ाता है। ये सिर्फ एक्सटर्नल यूज़ के लिए बनाया गया है। तो दोस्तों, आज आप लोगों को tea tree oil के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज मिला ही होगा और आप जान पाए होंगे कि इसे किन-किन समस्याओं के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका प्राइस है रुपीज़ थ्री फिफ्टी फाइव, लेकिन डिस्काउंट में आपको ये रुपीज़ टू नाइन्टी फाइव में मिलेगा। अगर आप लोगों को इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए या इस प्रोडक्ट को ख़रीदना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर नीचे दिए गए नंबर पर डीएम भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।